आप देख रहे हैं दखल न्यूज जवालल नहरू युनिवर्सिटी में रविवार रात को हिंसा के मामले में दिल्ली पुलिस ने शुकरुवार को हमलवरों की तस्वीर चारी की हैं इसमें जियनियू छात्र संग की अध्यक्ष आईशी घोश समेत नो हमलवर हैं तस्वीर में आरोपियों के नाम भी हैं जिनमें जियनियू के पूर्व छात्र चुन्चुन कुमार, सुचिता, तालूगदार और प्रियार रंजन हैं डिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने प्रेस कॉन्फरेंस करके बताया कि जिन छात्रों की पहचान हुई है उनमें चुन्चुन कुमार, पंकज मिश्रा, योगेंद्र भार्द्वाज, प्रियार रंजन, विकास, पटेल डूलन, आईशी घोष के नाम है एक सेकंड, मैं आपको दूँगा, नाम दूँगा Students Front of India, All India Students Federation, All India Students Association, Democratic Students Federation, इनिके आफिलेशन में है से एक ये वासकर विजय मेख है, ये भी student है, JNU के सुचेता तालुकदार, she's a counselor, JNU और ये प्रिया रंजन है, बीए 3rd year और एक है दोलन सामन, she's student counselor और योगेंदर भारदवाज है, ये PhD कर रहे हैं संस्क्रिट में और योगेंदर भारदवाज, संस्क्रिट में PhD कर रहे हैं ये administrator है, ये unity against left के तो, we have identified him also और एक विकास पटेल है, जो कि आपने काफी सारे उसमें देखा होगा बिल्ली पूलिस की क्राइम ब्रांच ने, DSP जाय टर्की ने कहा कि जन्यू हिंसा मामले की जाच को लेकर कई तरह की गलत जानकारिया फैलाई जा रही है एक जनवरी से लेकर पांच जनवरी तक रेजिस्टेशन होना था हारा की SFI, AISA, AISF और DSF छात्र संगठनों ने छात्रों को रेजिस्टेशन करने से रोका रेजिस्टेशन करने वाले छात्रों को धमकाया जा रहा था इसके बाद विवाद लगातार बढ़ता गया और पांच जनवरी को पोरिया वा सावरमती हॉस्टेल के कुछ कमरों में हमला किया गया डिली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने DCP जोएट टर्की ने कहा कि JNU में हिंसा करने के लिए वाटसिप ग्रूप भी बनाए गए नगापूश जानते थे कि उनको किस किस कमरे में जाना है हिंसा के CCTV फोटेश नहीं मिले हैं हाला कि हमने वारल वीडियो के जरिये आरोपियों के पहचान की है इसको लेकर हमने 30-32 गवाहों से भी बाच्चित की है दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने मुतावेक जिन्यू में हुई हिंसा में जिन चात्रों के पहचान हुई है उनमें चुन्चुन कुमार, पंकज मिश्रा, योगेंदर भारद्वाज, प्रिया रंजन, विकास पटेल, जोलन, आईशी, घोश के नाम शामिल है रविवार राज जिन्यू में हुई हिंसा मामले में कई एफाया दर्ज की गई है हलाकि अभी तक पुलिस जिन्यू कैंपस में लाठी डंडे चलाने वाले और सर्वार रूम को तोड़ फोल करने वालों को ग्राफतार नहीं कर पाई है बुदवार की देश शाम से ही कारोबारी प्रवीन सोमारी लापता हैं शाम को फैक्टरी से पंडरी स्थित घर जैश्री मरलिन जाने के लिए कार से निकले थे गुरवार की सुभा तक जब वे घर नहीं पहुचे तो परिजनों ने तलाश शुरू की पता नहीं चलने पर धरसीवा पुलिस को इसकी सूचना दी गई उनकी रेंज रोवर कार उनके राम कुटिर पर सुली डिहिक इस्थित ऑफिस के पास लावारिस हालत में मिली इससे परिजनों ने अपरहन की आशंका जयताई है वहालागे सिसी टीवी के अमरे को खंगालने पर दो अग्यात लोग कार को सड़की किनारे पार्क करते पर जाच कर रही है मामला अपरहन का है या लापता होने का इस मामले में फिलहाल दावे के साथ कुछ भी नहीं कहा जा सकता परिजनों ने जरूर अपरहन की आशंका जटाई है लेकिन अभी तक उनके पास किसी का फोन नहीं आया है थोड़ा सा राज्यस्व प्राप्त करने के लिए मध्यप्रदेश सरकार शराब सिंडिकेट के सामने नतमस तक नजर आ रही है कमलनाथ सरकार बाद गांधी जी की करती है और उसने पूरे प्रदेश में जगां जगां शराब की उपत दुकाने खोलने को मनजूरी दे दी है कमलनाथ के इस फैसले का समाज पर बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ेगा और इसके खतरनाथ नतीजे धीरे-धीरे सब के सामने आएंगे कमलनाथ सरकार के नए फैसले का पूर्व मुख्यमंत्री और बीजेपी उपाध्यक्ष शिवरा सिंग ने कड़ा विरोद किया है शिवरा सिंग ने कहा हमारी सरकार ने शराब दुकाने कम की थी अब उप दुकाने खुलने से शराब की दुकाने तिगनी और पाज गुनी हो जाएंगी यह सरकार प्रदेश की जनता को शराब के नशे में डुबाना चाहती है नशे के कारण अपराद बरते हैं अपराद रेकी घटनाए नशे में धुत होकर अंजाम देते हैं जब हमारी सरकार थी तब हमने तै किया था मदब देश में कोई नई सराब की दुकान नहीं खोली जाएगी और जो बरत्मान सराब की दुकाने हैं उस समय की मैं बात कर रहा हूँ उनमें हम धीरे धीरे कमी करेंगे कम करेंगे उनके और हमने दुकानों को बंद करना शुरू कर दिया था लेकिन ये फैसला एक या एक से अधिक उप दुकाने खोली जा सकेंगी अब एक से अधिक का मतलब किवल एक नहीं अगर एक खुलती है तो आज जितनी सराब की दुकाने हैं मधप्रदेश में वो दुगनी हो जाएंगी और एक से अधिक अगर खोलते हैं तो वो तिगनी होगी चौगनी होगी ये पांच गुना होगी इसका कोई छिकाना नहीं है ये मधप्रदेश को सराब के नसे में डुबा के तबाह करने की तयारी है इस सरकार की शिवरा सिंग्ने सवाल किया कि सरकार प्रदेश को कहान ले जाना चाहती है ये लोग एक तरफ माफियाओं पर दंब भरते हैं दूसरी तरफ चराब माफियाओं के हवाले प्रदेश को कर रहे हैं उन्होंने कहा कमलनास सरकार का ये काम मधदुदेश को तबाही के रास्ते पढ़ने जाएगा शराब की उब्दुकाने खोलने के फैसले को सरकार वापस ले यह राजनेतिक नहीं जन्ता और मथलाओं की भलाई के लिए है यह सराब की उब्दुकाने खोलने का विसे यह बहुत गंभीर विसे है और तबाही लाने वाला विसे है और मैं किसी राजनेतिक कारण से इसका दिरोध नहीं कर रहा हूँ मैं मधदुदेश का जिम्मेदार नागरिखू मुझे चिंता है प्रदेश के प्रदेश के भविस की माताओं बेटी और बेहनों की इज़्जत की और इसलिए मैं बहुत गंभीर्टा से सवाल को उठा रहा हूँ और मैं मीडिया के मित्रों से भी यह आग रह करता हूँ कि इस विसेपन कमलना सरकार की नई शराब नीती पर सहकारिता एवं संसद्य कारेमंत्री गोविन सिंग ने कहा कि नई शराब नीती लागू होने के बाद अब साफ सुत्री शराब मिलेगी लोग मिलावती शराब नहीं पिएंगे पीने वालों पर किसी तरह का प्रतिबन नहीं होना चाहिए पीने वालों को कोई जबरदस्ती तो पिलाता नहीं है प्रजातंत्र है देश में खाने पीने के लिए सबस्वतंत्र हैं हम तो इस पर कोई प्रतिवन नहीं चाहते हैं हर आदमी को अपनी इच्छा से खाने का पीने का अधकार है हम तो इसमें कोई प्रतिवन नहीं चाहते और इसलिए जिनको नहीं पीना कोई जमलिश्ति पराता नहीं है पूर्व मुखिवंते शिवराज के बयान पर कटाक्ष करते हुए मंत्री गोविन सिंग ने कहा शिवराज केवल बयान देते हैं 15 साल में तो कुछ कर नहीं पाए उन्होंने क्यों नहीं शराब बंदी की शिवराज पहले अपने गिरेबान में जहात कर देखे गोविनपुरा और द्योगी छेत्र में शुक्रवार को तीन गुठका कंपनियों के कारखानों पर स्टेट, जीस्ट, खाद विभाग, बिजली विभाग और आर्थिक अपराज शाखा की संट कारवाई की गई है इन कारखानों में 100 करोड से अधिक की मिलावटी सामगरी गुठका बनाने की मशीने जब की गई है साथ ही 500 से ज्यादा बाल मजदूर भी काम करते पाए गए हैं UW-SP अरुनकुमार मिश्रा ने बताया कि कर्चोरी मामले में अलसुभा गोविनपुरा छेत्र इस्तितीन गुठका कमपनियों में च्छापा मारा गया है इस च्छापे में कमपनियों में लगभग 5 करोड रुपे कीमत की मिलावटी गुठका पाया गया है जिसे देश के अलग-अलग इस्थानों पर भीजने की तैयारी थी उन्होंने बताया कि कमपनी में लगी मशीन में छेड़ चाड़ कर तैसीमा से अधिक उतपादन कर कमपनी द्वारा टेक्स चोरी भी की जा रही थी वहीं बिजली की चोरी करने का मामला सामने आया है बिजली चोरी कर गुठका कार खानों में दिन रात उतपादन किये जाने की भी बात सामने आई है बिजली चोरी कितनी हुई है इसका आंकलन भी किया जा रहा है गोविंत प्योरा में गुटका कम्पनियों के खिलाफ ये एक्शन मुख्यमंत्री की माफिया के खिलाफ हो रही करवाई के तहत की गई गुटका कमपनियों के ठिकानों पर चापे के दोरान कारखानों में बल्श्रम और करोणों रूपे के टैक्स चूरी का मामला सामने आया है बताया जा रहा है कि EOW बीते एक महिने से इन कमपनियों के खिलाफ करवाई करने की तैयारी कर रहा था मुखे मंतरी कमलनात की हरी जंडी मिलने के बाद एजेंसियों ने यह करवाई की सरकार की शुद के लिए युद अभ्यान के तहट चावे मार करवाई की गई है नागरिक्ता संशोधन कानून को लेकर केंदर राजमंत्री फग्गन सिंग को लस्ते ने कहा कि नागरिक्ता संशोधन कानून से भारत में निवास कर रहे अलपसंख्यकों को कोई भी नागरिक्ता संबंदी खत्रा नहीं होगा यह है कानून पड़ोसी देशों से आए शरणार्थियों को नागरिकता देने का कानून है उन्होंने मद्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनात को आड़े हाथो लेते हुए कहा कि कमलनात कहते हैं कि वह यह कानून मद्रदेश में लागू नहीं करेंगे जबकि यह कानून देश की पार्लिमेंट में पास किया है और राश्टपती के हस्ताक्षर से कानून बना है फगंद सिंग ने कहा कि कानून के बारे में जगरुकता नहीं होने से राजनेतिक लोग जनता में भ्रहम फेला कर व्यर्थ की समस्या पैदा कर रहे हैं भारत के किसी नागरिक किसी समदाई के खेलाप में यह बिल नहीं है यह हमारे सब के संग्यान में रहना चाहिए और इसलिए इससे दुनिया के लोगों को कोई उनके मन में कोई भ्रहम नहीं होना चाहिए ये सीरा सा सवाल इतनी है और इसका उत्तर यही है कि उन्हीं लोगों के लिए कानून बनाया गया इस भारत में नागरिक्ता संसोधन कानून इसलिए कहा गया इसको कि जो लोग वहाँ परताडित थे और उनके लिए यहाँ पर भारत में उनको नागरिक्ता देना है कुलस्ते अपने संसदिय छेतर के लखनादौन पहुंचे जहां पर उन्होंने भाजपा कार्याले में कारेकरताओं के बैठक लेकर नागरिक्ता संशुधन कानून को लेकर जन्जागरुकता भियान की शुरुआत की कुलस्ते कारे करताओं के साथ लखना दौन के बाजार से होकर मुख्य मार्ग की एक जन्ट संपर्क रैली में भी शामिल हुए शिवेर में 22 राज्यों से 425 सदत से शामिल हुए हैं मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कहा कि इस शिवेर का खासियत है कि यहां बिना बुलाए कारे करता आते हैं 1980 में सेवदल क्यांप में मैंने हिस्सा लिया था आंतरेक बल और शक्ती सेवदल क्यांप से ही मिलती है राजनैतिक परिवर्तन संगठन के कामकाज और प्रभावित करता है कबलनात ने कहा संगठन के कामकाज में क्या जोड़ना है इस पर आप विचार करना होगा परिवर्तन कैसे करें सेवा दल का संदेश कैसे गाउं गाउं तक पहुचाएं कबलनात ने कहा सेवा दल कारेकरताओं को बीजेपी की पिछले 6 साल की राजनीती पर ध्यान दे रहा होगा बीजेपी गुमरा करने की राजनीती कर रही है कि गुम्रा की बात करने आते हैं, आपको बारतिय जनता पार्टी की राजनी पहचानी है, पिछले छे साल, साथ साल की राजनी की पहचानी है, इस प्रकार से इनकी ध्यान मोरने की राजनी थी है, हर चीज में ये ध्यान मोरेंगे, अभी लोकसला का चुला हुआ, जनता का ध द्यान मुड़ दिया तो यह द्यान मुड़ने की राजनीति आध चुनौतिया और प्रश्ण हमारे सामने दूसरे उसका जवाब नहीं है अपके कभी सुना मुझी जी को नौ जवानों की बात करते हुए पिछले कुछ महिनों में किसानों की बात करते हुए मैंलाओं की बात इन में से जो नहीं लिखा गया है उस पर चर्चा ज्यादा होनी शाहिए कमलनात ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि कॉंग्रेस को राष्टवाद का पाठ वो पढ़ा रहे हैं जिनका स्वतंतरता संग्राम से कोई लेना देना नहीं कमलनात ने कहा गाउं-गा का कमांड सेंटर पढ़ेगा अभी नेत्री दीपिका पादुकोन को लेकर जम कर राजनीती हो रही है कॉंग्रेस दीपिका का समर्थन तो बीजेपी उसके विरोध में हैं दीपिका अपनी फिल्म के प्रमोशन को लेकर जी एनियू के आंदोलनकारी छात्रों के बीच अलीका है और कहा फिल्म अभी नेत्री दीपिका और मद्रदेश सरकार की विचारधारा एक सी है इसके बाद महिला कॉंग्रेस की कारेकरताओ ने गोपाल भारगव के बंगले का घिराव किया और उनसे अपने बयान पर माफी माँगने को कहा कॉंग्रेस के प्रदेशन के चलते नेता प्रतिपक्ष के बंगले पर भारी संख्या में पुलिस बलतेनात रहा इस्ति पादो इस्ति पादो इस्ति पादो पहला के सम्मान में आदरस के लाज में दीपिका पादुकोर्ण के जेनियू में अंदोलनकारी छात्रों के समर्थन में खड़े होने के बाद उनकी फिल्म छपाग पेहत चर्चा में है मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री ने गुरुवार को दीपिका पादुकोर की फिल्म छपाक को प्रदेश में टेक्स फ्री किया था और विपक्षी गलो को आरे हातों लेते हुए कहा कि कलाकारों को विचार धाराओं के आधार पर नहीं बाटना चाहिए फिल्म की रिलीज के पहले दिन दीपिका की फिल्म के समर्थन में NSUI के कारिकरताओं ने मुफ्त में टिकेट बाटे उसका विरूद करना में समस्तों जायज नहीं है आधेश बर में युवा और चात्र दिबीका पादुकोड के समर्थन में खड़े हुए छपाक मोवी देखना चाहते हैं तो वोपाल NSUI ने यहां के चात्र शात्राओं के लिए मुफ्त टिकेट की विवस्ता की थी जिन भी विद्यारतियों ने अपने कॉलेज का ID काइट दिखाया है हमने उनको टिकेट वितर दिया वहीं भाजपा विदायक रामिश्वा शर्मा ने आजे देवगन की फिल्म ताना जी को भी टैक्स फ्री करने की मांग सरकार से की विदायक शर्मा ने कहा कि महराश्टर के CM उदर ठाकरे इस फिल्म को टैक्स फ्री करवाने के लिए कमलनात को पत्र लिखें एक्टरिस दिपिका पादुकोंड के JNU जाने के विवाद थम ही नहीं रहा है भाजपा के निशाने पर आए दिपिका पादुकोंड की फिल्म छपाक रिलीज हुई है जिसे मद्यप्रदेश की कमलनात सरकार ने टेक्स फ्री कर दिया है इसके जवाब में अब भाजपा कारेकरता अजदेवगन की तानाजी फिल्म का समर्थन कर रहे है राधानी भोपाल में कॉंग्रेस की छात्र इकाई एनस यू आई के कारेकरता जहां एक तरफ छापात फिल्म के टिकेट मुफ्त बाटते हुए दिखाई दिये वहीं बाजपा कारेकरता तानाजी फिल्म के फ्री टिकेट बाट रहे हैं बाजपा कारेकरताओं के मुताविक तानाजी फिल्म देश भक्ति को बढ़ावा देती है और ऐसे में हम प्रदेश के लोगों से इस फिल्म को देखने की अपील कर हैं और टिकेट बाट रहे हैं बाजपा कारेकरताओं ने ये भी कहा कि छपाक फिल्म भी अच्छी हो सकती है लेकिन उस फिल्म की मुख्या भिनेत्री देश के गदारों के साथ खड़ी हुई है और यही वज़य है कि उनका विरोग किया जा रहा है चरतर सुद्रे का चतरपती सिवाजी का शोर ये एश्वय जग जाहर होगा और दुनिया में जीजावाई के योगदान को बताया जा सकता है और हिंदी भी सौराज का यश्गान गाया जा सकता है अनता सिपसेना भी मुस्लिम तुष्टिकरिन की नीती के सिकार हो गई और वो भी कॉंग्रेस के हातों की कटपुदली बन गई हम आगरे करेंगे लोगों से के ताना जी देखने जाईए चत्रपती सिवाजी के शोरी की यश्गाता गाईए जीजावाई का रिंड चुकाईए भारत के हिंदी भी सौराज को शलाम करिए कानहा नैशनल पार्क में बागों में बागिन को लेकर आपसी लड़ाई चल रही है इसके चलते पार्क के सरही रेंज में दो बाग आपस में भिड़ गए इसी कड़ी में पिछले दिनों मुक्की रेंज के बाबा ठेंगा तालाब के पास दो बाग आपस में लड़ते जिससे बागों को नुकसान हो सकता है क्योंकि कारण इस पष्ट है कि जब हाती गश्टी दल को पता चलता है कि बागिन को लेकर बागों के बीच में बर्चस्वकी लड़ाई हो रही है तो ऐसे समय में गश्टी दल किसी एक बाग को दूर तक खदर देता है जिससे बाग रेंच में बर्चस्वकी लड़ाई जारी है और बागिन को आकरशित करने के लिए बाग अपनी चान पर खेल रहे हैं मुखी रेंच के बाबा ठेंगा तालाब के पास जब दो बाग एक बागिन को लेकर बर्चस्वकी लड़ाई कर रहे थे उसी समय परेटकों ने इनकी आपसी लड़ाई के दरश्य को अपने कैमरों में क्याप कर लिया साथ ही कुछ परेटकों ने इसकी वीडियो भी बढ़ाई बागिन को लेकर टी बीस टी चौबीस बाग के बीच में काफी देर तक लड़ाई हुई वहीं बागिन टी सत्ता इस चुप चाप ये नजारा द देखती रही काना नेशनल पार्क की उप संचालक अंजना सुचिता तिर्की का कहना है कि बागिन पर बर्चस्व बनाने के लिए बाग आपस में लड़ाई करते हैं ये सवभाविक है हाती गश्टी दल से मॉनिटरिंग चलती रहती है कई बार हाती गश्टी दल द्वारा बाग को हटाया जाता है और बर्चस्व की लड़ाई में अगर बाग खायल होता है तो इसका इलाज भी किया जाता है। देश में वहने वाले किसी धर्मिया जाती के लोगों को प्रभावित नहीं करेगा बलकि इस कानून से हमारे देश में जो पड़ोसी देश के शनार्थी हैं उनको नागरिकता मिलेगी देश के रूप में इस देश के मून दिवासी जो बिभिन देशों से प्रतारिक होकर लोटे हैं प्रतारित होकर लोटे हैं उनको नागरिकता देने का प्रावधान है कांग्रेस और बाकिया समाजिक्तत भरम पहलाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये किसी की नागरिकता खतम करने का है इसमें नागरिकता किसी की खतम नहीं होना है चतरपुर के सरवई में दो दिन पूर्व हुई व्यपारी कामता प्रसाद गुप्ता की हत्या का पुलिस ने खुलासा कर दिया है व्यपारी के हत्या उसी के ड्राइवर ने कुलहाडी मार कर की थी बताया जा रहा है कि व्यापारी ड्राइवर विनोस सोनी को वेतन नहीं दे रहा था जिसकी वज़ा से कुछ दिन पहले मृतक के बेटे के साथ भी ड्राइवर का विवाद हुआ था इसी विवात के चलते जब व्यपारी अपने घर में सो रहा था ताभी ड्राइवर ने व्यपारी के हाथ द्या कर दी पोलिस निया आरोपी के पास से कुलहारी चप्त कर ली है और आगे की कारवा इश्रू कर दी है कि साथ जन्वरी बीस को अना सरवी कस्वे में कामिता प्रशाद बुटता है जिनके उल्बे चववन बर से उनको किसी वक्ती द्वारा अधियात वक्ती द्वारा सिर्में चोट पहुचाई दी गई ती इससे बाना में इलास्तिदानों की लक्ति हो गई तक जहां सोता था इ इसे घर से रख्त रंजित कुलारी से इसने उसके अत्या की फूल लगी कुलारी ब्रामत की और आरोपी जोसेन ने स्विकार किया पुरानी द्वाराई की उपर से इसने आंता पशाद के अत्या करती है सिंग्रॉली में लगातार हो रही दुरगटनाओं को देखते हुए पुलिस अधिकशक अभीजीत रंजन के निर्देश और सर पावर MP लिमिटेड के CSR विभाग दे सुरस्वती विद्याले नंद बिहार में अपनी टीम के साथ पहुचकर वहां उपस से चात्र पारी दी इस दौरान उन्होंने चात्र चात्रां को बताया है कि सडक पर चलने के दोरान आपकी सुरक्षा ही सर्व परी है जिसके लिए आपको दो पहिया वाहन चलाने के दोरान हेल smart लगाना चाहिए साथ ही वाहन के पूरे काक्ज़ात लेकर चलना चाहिए यदि आप च हमारा में ना हमारी जिक है एक दर् पूरा पुली सिंग्रोली में और आक्षिदेंट्सलीए म häufig मुहिंभी आर्जा चला रही थे बाहर भी चला रहे है उसी कड़ी में हमने आज रजमिलार मधनूरा यंग पास तर एक स्कूल ऑनदरे के स्कूल है वहां हमने बच्चों को आज सिख्षित किया है, उनको बताया है रोड एवेरनिस के बारे में और उसके बाद में हमने बाहरा करके जो गामीड जो लोग है उनको भी अवेर किया है कि शड़ा सुरक्षा बहुत जरूरी है, डियान रखें और रोड पर जब भी चले, अलर्ट रहे सुरक्षित रहे साथान रहे यातायात नियमों का पाठ पढ़ाने के दौरान बच्चों को बताया कि सड़क और गुरू दो ऐसे माध्यम हैं जो अपने इस थान पर यथावात रहते हुए आपको आपके गंतव्य तक पहुचाने का कारे करते हैं इसलिए इन दोनों का स दस्यों के साथ साजा करते हुए इस जागरुक्ता कारे करम को बढ़ानी का कारे करें जन जागरुक्ता कारे करम में एस आर कंपनी के सुरक्ष अधिकारी श्री राम पांडे स्कूल के व्रचारे राम भवन दिवेदी विशेश रूप से उपस्थित थे विश्व प्रसिद श्री खजराना गणेश मंदिर में तीन दिवस ये तिल चतुर्थी उचसव के लिए सवा लाख लड़ों का निर्मान शुरू कर दिया गया है यह सब 13, 14 और 15 जनवरी को खजराना इस ते श्री सिद्धी विनायत गणेश मंदिर पर बनाया जाएगा इस दोरान मंदिर पर सोने के मुकोट के साथ ही हीरे मोतियों से बाबा का श्रेंगार किया जाएगा वा पुष्प सज्जा के साथ ही मंदिर का आकर्शन बढ़ाने के लिए तमाम तरह की साथ सज्जा की जाएगे मंदिर प्रमुक की माने तो इन तीन दिनों में करीब दो से धाई लाख शदारू शी खजराना मंदिर पर पहुँचने की संभावना है कि मुकूट चबाए जाएगा मोच्यों का सरंगार किया जाएगा फुल सज्जा पुलों का बंगला बनेगा और सारी प्यारिये भी चल रही है इसमें करेव चदूत्जी है उस दिन करेव दो ड़ह लाख पब्लित आएगे चिखाजराना गणेश मंदिर पर बीती एक जनवरी को करेब साले आठ लाक शद्धालों के आने के बाद यहां एक विश्व किर्तिमान बना है जिसके बाद शद्धालों का आकाशन इस मंदिर की ओर और बढ़ गया है इस बार इस तीन दिन की उत्सव में फिर लोगों की भीड रहेगे आप देख रहे हैं दखल न्यूज